omshanti. आज हम बहुत ही गुह्य रहस्य के बारे में जानेंगे जो हम सभी के आंखों के सामने होते हुए भी हम अनजान रहते हैं। हम है ना, काफ़ी सारी भ्रांतियां होते हुए भी हम सब उनसे अनजान रहते हैं। मान्यताओं को हम मानते रहते हैं कि भाई ये सब बहुत प्राचीन से या चला आ रहा है, पहले से चला आ रहा है कि हमारे पूर्वज जो सभी इस चीज़ को मानते आए हैं और हम भी उसी चीज़ को करते रहते हैं ना, मतलब पता नहीं होता लेकिन उसको मानते रहते हैं। तो आज हम यही बहुत ही गुह्य रहस्य, ब्रह्मांड का सबसे अद्भुत और गुह्य रहस्य है कि वो है शिव और शंकर में अंतर। शिव शंकर कहते हैं तो क्या आप सभी समझते हैं कि शिव शंकर एक ही हैं या दोनों अलग-अलग हैं? क्योंकि जब हम ज्ञान में नहीं थे, ज्ञान से जब पहले होते हैं तो हम क्या, हम तो एक ही मानते थे कि शिव शंकर एक ही है, हम तो इन्हीं को सब कुछ मानते थे, है ना। सबसे पहले तो इन्हीं को मानते थे और इनका इन बस ये तो एक बेल पत्र ये सब चढ़ाने के लिए ही समझा जाता था। तो आज हम यही देखते हैं। देखो आप सभी चित्र देख रहे हैं ना, हमेशा क्या कहते हैं, हमेशा शिवलिंग कहते हैं, हम सभी कहते हैं, लेकिन इस चीज़ के बारे में कभी हम सोचते नहीं हैं कि आखिर ऐसा क्यों है। शिवलिंग कहते हैं, इनको शंकर कहते हैं। जब भी मंदिर में जाते हैं तो कहते हैं शिव जी के मंदिर में जा रहे हैं। कभी हमने ये नहीं कहा शंकर के मंदिर में जा रहे हैं, कभी हमने ये नहीं कहा कि शंकरलिंग, है ना, और शंकर मंदिर। और shivratri कहते हैं, शंकर रात्रि भी नहीं कहते, महाशिवरात्रि कहते हैं, महाशंकर रात्रि नहीं कहते हैं। तो यहाँ पे जैसे आप सभी देख रहे हैं दो चित्र हैं, एक है शिव, एक है शंकर। शिव शंकर आप सभी ने सुना होगा कि कई जगह अभी भी कई स्टेट में पिता और पुत्र का नाम साथ में लिया जाता है। अब जैसे कहते हैं ना मोहनदास करमचंद गांधी, ये भी क्या है, पिता और पुत्र का नाम साथ में लिया जाता है। ऐसे आज देखें तो एक एक्टर है जिनका नाम है नील नितिन मुकेश। नील उनका नाम हो गया, नितिन उनके पापा का नाम हो गया और मुकेश उनके दादाजी का नाम हो गया। तो ऐसे ही यहाँ पे भी यही है कि शिव शंकर दो अलग अलग हैं, लेकिन इनको हम एक ही मान लेते हैं। हमेशा ध्यान दिया होगा आपने कि शंकर जी हैं वो हमेशा ध्यान में बैठे रहते हैं और चित्रों में जैसे दिखाते हैं ना, और ये ध्यान में बैठे रहेंगे और आगे शिवलिंग रहेगा हमेशा इनके। आप किसी भी मंदिर में चले जाओ, पीछे शंकर की मूर्ति होगी आगे और इधर शिवलिंग होंगे। और शिवलिंग पे चित्रों में जैसे दिखाते कि पार्वती जी उनकी पूजा कर रही होगी। अगर हम ही भगवान हैं, अगर यही भगवान हैं, तो ये किसकी तपस्या में मगन हो रखे हैं? अगर यही शिव है और ये भी शिव है तो ये क्या अपने ही पूजा करेंगे या अपने ही चित्रों की पूजा करेंगे? नहीं ना।
तो इससे साफ साफ प्रतीत होता है कि शंकर और शिव दोनों अलग अलग हैं। ये देखो, ये शंकर हैं, ये शिव है। शिव हमने समझा है ना सेकंड चैप्टर में, जो सर्व आत्माओं के पिता थे shivbaba, जिनको हम कहते हैं परमात्मा, तो वो ज्योति बिंदु स्वरूप, ये है परम धाम निवासी, परम धाम में रहते हैं shivbaba. ये रहते हैं आकारी देवता जो सूक्ष्म लोक में, तीन पुरियां तीन लोक में हमने समझा, शंकरपुरी सूक्ष्म लोक में शंकर, ब्रह्मा विष्णु शंकर, तो शंकर वहाँ के निवासी हैं। परमात्मा रचयिता है shivbaba, सभी आत्माओं के पिता हैं। ये ये रचना नहीं रचते, ये आकारी देवता है, ये विनाशकारी दिखाते हैं इनको। तो ये शिव हो गए, ये शंकर हो गए, ये पिता हो गए, ये पुत्र हो गए, ये हमेशा तपस्या में लीन रहते हैं। हमेशा आपने देखा होगा इनका तपस्वी स्वरूप, हमेशा ऐसे बैठे रहते हैं। और किसकी तपस्या में? आगे हमेशा अपने पिता परमात्मा के ध्यान में रहते हैं। अगर ये भगवान होते तो भगवान को किसका ध्यान करने की जरूरत है? भगवान किसी और की तपस्या में थोड़ी बैठा रहेगा, भगवान तो भगवान है। तो इसका मतलब भी साफ है कि ये भगवान नहीं है, ये देवता हैं। तो हमेशा ये तपस्या में बैठे रहेंगे, आगे हमेशा शिवलिंग रहेगा, हर मंदिर में आपने देखा होगा। तो जिस तरह से देखिए, ये शंकर हो गए, ये शिव हो गए, हर चीज़ का एक अर्थ है इनका। जो भी इनके चाहे हाथ में है माला, ये गले में सर्प है, तपस्या में बैठे हुए हैं, चंद्रमा को दिखाते हैं इनकी जटा में, गंगा को दिखाते हैं, और जो तीन यहाँ पे तीसरा नेत्र दिखाते, त्रिनेत्री कहते हैं ना कहीं। तो हर एक का एक एक मीनिंग है, रहस्य है हर चीज़ का, बिना रहस्य के कुछ भी नहीं है। ऐसे ही शिवलिंग को दिखाते हैं, शिवलिंग पे भी क्या है, तीन रेखाएं रहती हैं, बीच में एक बिंदु लगा देते हैं। कई महात्माओं को भी आपने देखा होगा कि तीन रेखाएं लगा देते हैं ना माथे पे, और बीच में एक बिंदी लगा देते हैं, या टीका जिस तरह से भी चाहे लंबा या कोई गोल लगाते हैं। और शंकर पे क्या करते हैं, हमेशा जब भी पूजा करते हैं तो लोग इसमें क्या करते हैं, दूध चढ़ाते हैं, बेलपत्र चढ़ाते हैं, अक के फूल चढ़ाते हैं, और अक भांग धतूरा, मतलब जो भी ऐसी जहरीली चीज़ें होते हैं कि कह तो कहते हैं कि शिव शिवलिंग पे चढ़ा देते हैं, व्रत लेते हैं, इनके ऊपर चढ़ाते हैं, ना कि इनके ऊपर। हमेशा शिवलिंग के ऊपर ही चढ़ाते हैं, इनके ऊपर कभी नहीं चढ़ाते। तो यहाँ पे जिस तरह से दिखाते हैं कि ये तपस्या में बैठे हैं, इनके गले में सर्प दिखाते। सर्प क्या है? सर्प में दिखाते ना कि बहुत जहरीला होता है सांप। तो सांप को भी इन्होंने अपनी तपस्या से कंट्रोल किया है। सांप किसका प्रतीक है? सांप है विकारी रूपी सर्प, विकार, बुराइयां, जहर, उसको भी इन्होंने क्या किया, अपने कंठ पर अपना हार बनाया है, है ना। माना विकार रूपी सर्प को क्या किया, गले का हार बना दिया अपनी तपस्या से। दूसरा दिखाते हैं चंद्रमा दिखाते हैं इनके माथे पे, उस पे जटा में। तो चंद्रमा क्या है? शीतलता का प्रतीक है। जब चांदनी कहते हैं ना, चांदनी बहुत शीतल चांदनी, तो चांदनी का प्रतीक है ये शीतलता, मतलब दैवी गुणों का चिन्ह। इनकी बुद्धि हमेशा क्या होगी? जो तपस्या करेंगे, जो परमात्मा की याद में रहते हैं, shivbaba की याद में रहते हैं, उनकी बुद्धि क्या होगी? दिव्य बुद्धि, शीतल होगी। ज्ञान गंगा, ज्ञान गंगा दिखाते हैं जटा में इनकी, शंकर की दिखाते हैं ना, इसकी जटा में गंगा आ गई। तो गंगा क्या है? बुद्धि में, बुद्धि में ज्ञान गंगा का प्रवाह होता है। बुद्धि में क्या चलता रहता है? ज्ञान गंगा, ज्ञान का प्रवाह चलता रहता है। ज्ञान सुनते और सुनाते रहते हैं। तो ये ज्ञान का प्रतीक है गंगा जो दिखाते हैं। और उसके बाद दिखाते, जैसे दिखाते शंकर को दिखाते ना भक्ति में कि भाई वो आ, मतलब कि आ, क्या कहते हैं उसको, राख को अपने उसमें पूरे शरीर में लगा देते हैं कब्रिस्तान में। जैसे सीरियल में भी आपने देखा होगा कि कि जब पार्वती से के घर जाते हैं तो उनके माँ बाप या सब लोग उनको देख के डर जाते हैं कि ये तो क्या भस्म लगा करके आ गया है, ये तो भूत है, इस तरह से दिखाते। तो वो क्या है कि पूरा मतलब ऐसे दिखाते कि कब्रिस्तान में ये विहार करते हैं, मतलब वैराग्य है इनको पूरी दुनिया से। वैराग्य का प्रतीक दिखाते हैं कि ये कब्रिस्तान मतलब ये वैराग्य है इस दुनिया से। तो जो तपस्वी होगा उसको क्या होगा? वैराग्य होगा पूरी दुनिया से। और ये जो दिखाते हैं शेर, बाघ का, बाघ की खाल दिखाते हैं हमेशा शंकर पे, आपने देखा होगा। तो शंकर पे क्या दिखाते हैं? बाघ की खाल दिखाते हैं। मतलब ये किसका प्रतीक है? ये है शक्तिशाली स्थिति का। जो तपस्वी होगा उसमें ये सारे गुण होंगे, शक्तिशाली स्थिति होगी। ऐसे ही तीसरा नेत्र दिखाते हैं शंकर पे। कहते हैं ना कि शंकर का जब भी शिव जी का दिखाते हैं कि तीसरा नेत्र खुला तो विनाश हो गया, ये कामदेव जल गया। जैसे सीरियल में भी दिखाते हैं कि शंकर की तीसरी नेत्र, तीसरा नेत्र खुला और कामदेव भस्म हो गया। तो तीसरा नेत्र कौन सा है? ये ज्ञान का तीसरा नेत्र खुल जाता है। दो आंखें तो सभी के अंदर हैं, हमारे अंदर, आपके अंदर। तो तीसरा नेत्र कौन सा होता है? हमारी बुद्धि का। तीसरा नेत्र होता है बुद्धि का। तो कहते हैं ना, ज्ञान सूर्य प्रकटा, अज्ञान अंधेर विनाश।
ज्ञान सूर्य प्रकटा, अज्ञान अंधेर विनाश। तो जब ज्ञान सूर्य प्रकट होता है, ज्ञान आता है हमें, हमारी बुद्धि में हमारा तीसरा नेत्र खुलता है ज्ञान का, तो जो अज्ञान अंधेर विनाश है, तो जो बुराइयां हैं, जो बुराइयों का अंधेरा है या जो चीज़ हम जानते नहीं हैं, अंधेरा होता है, उनको रोशनी मिल जाती है, प्रकाश मिल जाता है, ज्ञान का तीसरा नेत्र खुल जाता है। और जो काम विकार है या बुराइयां हैं, विकार है, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार, उनका विनाश हो जाता है। तो एक एक चीज़ का यहाँ पे रहस्य बताया जाता है। तो यहाँ पे आज हमने देखा है जैसे कि शिव और शंकर में अंतर, ये शिव हो गया, ये शंकर हो गए, ये पिता है, ये पुत्र है, ये परम धाम के निवासी हैं, ये सूक्ष्म वतन के वासी हैं, ये रचयिता है, ये रचना है, ये पिता हो गए, ठीक है। तो ये शंक शिव है और ये शंकर हो गए। अब हम देखेंगे कि shivratri, shivratri पे जो इतनी सारी चीज़ें चढ़ाते हैं शंकर पे, अक भांग धतूरा और व्रत लेते हैं और बहुत सारी चीज़ें वैर चढ़ बैर चढ़ाते हैं, बहुत सारी चीज़ें करते हैं shivratri के दिन। और shivratri क्यों कहते हैं, क्यों मनाया जाता है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि shivratri क्यों कहा जाता है। कहते हैं ना कि भगवान के शंकर का या शिव का अवतरण हुआ था या जन्म, कोई कहता है जन्म हुआ, कोई कुछ कहता है। तो अगर जन्म हुआ तो आज भी इस दुनिया में भी जिसका जन्म रात को भी होता है, बारह बजे भी होता है, उसको क्या कहते हैं, बर्थडे कहते हैं। लेकिन शिव के ही जन्म को shivratri क्यों कहा जाता है, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे shivratri के बारे में कि shivratri <clears throat> क्यों मनाई जाती है और क्या-क्या उसमें उसका क्या रहस्य है, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। अच्छा, omshanti.